Hello everyone, welcome back. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो हमारा अपकमिंग बैच है नवंबर चौबीस का, उसमें हम लॉ का सब्जेक्ट कैसे पढ़ने वाले हैं। I am sure आपके दिमाग में बहुत क्यूरियोसिटी होगी, आप जानना चाहते हैं, आपके दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को एड्रेस करने वाली हूं। सबसे पहली चीज मैं आपको बता दूं, लॉ का सब्जेक्ट जो एक थियोरी सब्जेक्ट है उसमें थर्टी मार्क्स के एमसीक्यूज होते हैं। तो मैं आप लोगों को तीन बुक्स प्रोवाइड करने वाली हूं लॉ की। एक होगा मॉड्यूल वन, दूसरा होगा मॉड्यूल टू। तो ये जो दोनों मॉड्यूल्स हैं ये आपके मेन बुक्स हैं जिससे हम पढ़ेंगे। तीसरी प्रिंटेड बुक जो मैं आपको प्रोवाइड करने वाली हूं वो होने वाली है एमसीक्यू बुक, जिसमें हर चैप्टर के ऊपर बेस्ड एमसीक्यू क्वेश्चंस होंगे। These are the three printed books जो मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगी। उसके अलावा मैं आपको एक पीडीएफ बुक दूंगी जिसमें हर चैप्टर के ऊपर बेस्ड डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस होंगे, जिनका आप सेल्फ प्रिंट आउट निकाल सकते हैं और उनसे आप डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस की प्रैक्टिस को कर सकते हैं। तो ये हो गई तीन आपकी प्रिंटेड बुक्स जो प्रोवाइड होगी। एक आपकी जो ई बुक हो गई पीडीएफ जो मैं प्रोवाइड करूंगी जिसको आप प्रिंट करवा सकते हैं। तो ये चार बुक्स आपकी प्रोवाइड की जाएगी। सबसे पहले मैं बता दूं, मैं अपनी क्लास में सबसे ज्यादा मेरा प्राइम फोकस कॉन्सेप्ट्स पे रहता है, इसलिए मैं मेरी क्लास में आपको जब मेन बुक देती हूं तो हर सेक्शन के बाद मेन बुक में एक समरी रहती है। Each and every section has a summary in the book, ताकि आप जब मेरे से पढ़ो तो आपका पूरा कंसंट्रेशन सिर्फ मेरे को सुनने में हो कि मैं क्या समझा रही हूं, किस कॉन्सेप्ट को हम डिस्कस कर रहे हैं, और हर कॉन्सेप्ट को हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं in the class. Each and everything is going to be discussed. जो आपके स्टडी मैट में है, ईच एंड एवरीथिंग हम डिस्कस करेंगे डिटेल में हमारी मेन क्लास में। एंड मैं आपको एक चीज बता दूं, जैसे मैंने अभी अभी बताया था, हर सेक्शन के बाद समरी है। ये सेक्शन के बाद मैंने समरी इसलिए डाली है ताकि जब भी आपको बैठ के मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करना हो, क्योंकि लॉ एक थियोरी सब्जेक्ट है, एक बार तो आप मेरे से पढ़ लेते हो, बाद में क्या है थियोरी सब्जेक्ट्स को रिटेन करना मुश्किल होता है और फिर बार बार रिवीजन करने में ना बच्चों को बहुत जोर आता है, ये सोचते हैं कि यार इतना बड़ा चैप्टर है कैसे रिवाइज करें। तो इसीलिए मैंने यार आपके हर सेक्शन में समरी डाल दिया है, तो आप उन समरीज से पूरा का पूरा चैप्टर थर्टी फोर्टी मिनट्स में रिवाइज कर सकते हैं। इतने अच्छे समरीज आपके हर सेक्शन में बने हुए हैं कि आपको समय ही ना लगे रिवाइज करने के लिए। तो इस तरीके से आप लोगों को मैं पढ़ाने वाली हूं। तो like I said, prime focus concepts पे है। उसके बाद आपको हर चैप्टर के ऊपर एमसीक्यूज प्रोवाइड किए जाएंगे ताकि आप एमसीक्यू की प्रैक्टिस कर सकें। सेकेंडली, आपको डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस दिए जाएंगे हर चैप्टर पे, सो that आप डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन से अपनी प्रैक्टिस को कर सकते हैं। And last but not the least, मैं आपको क्लास में रोज एक क्वेश्चन को होमवर्क दूंगी। एंड क्योंकि मैंने टाइम का, जो क्लास का टाइम है अब वो डेढ़ घंटे नहीं दो घंटे है, मतलब ये जो हमारा जनरली मैं one and half hour लेती थी बैचेस में, लेकिन अब मैंने क्लास का ड्यूरेशन बढ़ा दिया है। That is each and every class आपकी दो घंटे की होगी। और इस ड्यूरेशन बढ़ाने का रीजन ये है कि मैं आप लोगों को एक क्वेश्चन दूंगी लिखने के लिए रोज, और नेक्स्ट डे हम उस क्वेश्चन को क्या करेंगे, क्लास में चेक भी करने वाले हैं कि आपने वो क्वेश्चन अच्छे से लिखकर लाया है कि नहीं। That means रोज एक होमवर्क होगा, उस होमवर्क को आप लिखकर आएंगे और मैं क्लास में आपका आ, मतलब मैं आपको आंसर बताऊंगी कि इसका आंसर ये है, और उस हिसाब से आप अपने होमवर्क को चेक करोगे। तो इससे क्या होगा, आ, अगर आप इन क्वेश्चंस को रोज मेरे साथ होमवर्क करके आए और चेक करें और लिखें, तो उससे आपकी पेपर प्रेजेंटेशन बेटर हो जाएगी, क्लास में कॉन्सेप्ट आपके भरपूर क्लियर होंगे, एंड थर्डली हर सेक्शन के बाद समरी है तो आपके नोट्स भी आपके मेन बुक के अंदर बने हुए आएंगे ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ये मेरा तरीका रहेगा आपको लॉ पढ़ाने का। And I am really looking forward to see you in the classes. The batch starts from the fifteenth बेटा, फिफ्टींथ से ही आपका बैच जो है वो स्टार्ट हो रहा है। um, तो अगर आपने अभी तक एनरोल नहीं किया है तो फटाफट जाकर एनरोल कर दो। Ultimate CA के वेबसाइट पे जाकर आप हमारे classes को ले सकते हैं। And we are eagerly waiting for you and looking forward to teach you and start this journey with you. See you, bye bye.